Cancellation of GST registration की अगर हम बात करें तो आप प्रोसीजर क्या क्या फॉलो कर सकते हैं, cancellation कैसे कर रहे हैं। मींस अगर आप खुद से cancellation के लिए अप्लाई कर रहे हैं GST के, तो आपको क्या क्या प्रोसीजर फॉलो करना पड़ सकता है। क्या आपकी कोई पहले की Pending Liability है जो cancellation के साथ साथ ख़त्म हो जाएगी, या फिर आपको उसके लिए कोई अल्टरनेट वे आपको लेना पड़ेगा। आज इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Tax4wealth। मैं रंजन आज आपका एक बार फिर से welcome करता हूं अपनी उसी cancellation of GST registration को लेकर के उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आपको ये आज ये थर्ड पार्ट में मैं बताऊंगा कि प्रोसीजर आप कैसे फॉलो कर सकते हैं, मींस cancellation GST का आप कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या प्रोसीजर होगा उसके लिए। दोस्तों अगर आप cancellation करने जा रहे हैं तो cancellation के लिए आपको ये देखना होगा क्या आपकी लायबिलिटी एंड हो चुकी है। मींस जो आप आ, मतलब इवेंट अगर आप उसे बोल दीजिए या फिर लायबिलिटी, आपने अगर वॉलंटरी registration लिया था और आप खुद से अगर आप cancellation अब आप करना चाह रहे हैं तो आपको ये देखना होगा कि क्या मैं आज के दिन से लाइबल हो चुका हूँ, मींस cancellation के लिए लाइबल हो चुका हूँ, not for registration. आप cancellation के लिए लाइबल हो चुके हैं कि हाँ अब मैं अगर cancellation लेना चाहूँ तो करवा सकता हूँ। उस दिन से, उस दिन के विद इन थर्टी डेज आपको cancellation के लिए फॉर्म अप्लाई करना होगा। वो फॉर्म होगा form GST R E G sixteen, means GST registration sixteen. उस फॉर्म में आप cancellation के लिए अप्लाई करेंगे। उससे पहले आपको क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी होगी, आपको ये चेक करना होगा कहीं मेरे पास कोई ऐसी Pending Tax liabilities तो नहीं है जो मुझे पहले फुलफिल करनी होगी, ऑब्वियसली फुलफिल करनी होगी कि क्या-क्या ड्यूज़ हैं आपके। जैसे अगर मैं पहले पॉइंट की बात करूं तो ड्यूज़ में आपका पहला पॉइंट कवर होगा input credit, आपका input credit कितना है और आपका आउटपुट Tax Liability कितना है। अगर कोई ओवर ड्यू निकलता है, मींस आपका आउटपुट Tax Liability ज़्यादा निकलती है और input Tax Liability आपकी कम है, तो उस ड्यू को आपको पहले सेटल करना होगा। ये बात बिल्कुल ही अपने दिमाग से निकाल दें कि मैं cancellation कराते ही मेरा GST से पीछा छूट जाएगा। Cancellation आपके साइड से अप्लाई तो आप कर देंगे, बट वो सब्जेक्ट टू अप्रूवल होगा जब तक प्रॉपर ऑफिसर ये सेटिस्फाई नहीं हो जाता कि आपका cancellation जेन्युइन है, आपका एप्लीकेशन फॉर्म जेन्युइन है, तब तक वो cancellation इफेक्ट में नहीं आएगा। जिस दिन वो सेटिस्फाई हो गया उस दिन के मींस आज अगर मान लीजिए एप्लीकेशन आपने फाइल किया है तो विद इन थर्टी डेज आपको वो सेटिस्फाई करके बताएगा, मतलब एप्लीकेशन के डेट ऑफ एप्लीकेशन से या फिर डेट ऑफ notice, अगर उन्होंने कुछ क्लैरिफिकेशन के लिए कोई notice इशू किया, उस notice के विद इन थर्टी डेज आपका cancellation इफेक्ट में आ जाएगा। अगर मैं पूरी बात बताऊं आपको तो आपने अप्लाई किया, सपोज 1 जनवरी को आपने लाइबल होते हो आप कि मुझे अब cancellation करा लेना चाहिए, इस यहाँ पे मे बी लाइबल वर्ड थोड़ा सा अलग हो सकता है cancellation के लिए, बट अगर आप समझना चाहें तो समझने के लिए ये है कि आपका पूरी तरह से आप मन बना चुके हैं कि मुझे cancellation अब कराना है। तो cancellation के अगर मैं फर्स्ट जनवरी मान रहा हूँ तो फर्स्ट जनवरी से आप डेट, वो डेट ऑफ इवेंट है, मींस GST में इसे इवेंट बोला गया है कि इस दिन आप cancellation के लिए हो जाते हो कि आप मुझे cancellation कराना है। इसके 30 दिन के अंदर अंदर मींस थर्टीएथ ऑफ जनवरी तक ही मुझे cancellation के लिए फॉर्म अप्लाई कर देना है। जो फॉर्म मैंने बताया फॉर्म GST registration 16, उसके बाद उसके विद इन थर्टी डेज एप्लीकेशन के विद इन थर्टी डेज मीन्स अगर आपने फिफ्टी, फिफ्टींथ ऑफ जैन को सपोज करता हूं मैं कि फिफ्टींथ ऑफ जैन को आपने एप्लीकेशन सबमिट किया है, तो उसके विद इन थर्टी डेज आपको प्रॉपर ऑफिसर जो है वो सारी चीज़ों को देखेगा, इंस्पेक्ट करेगा क्या सारी चीज़ें ये करेक्ट हैं, इनके सारे ड्यूज़ क्लियर हैं, जो भी पेंडिंग लाइबिलिटीज़ थी वो इन्होंने क्लियर कर दी है। किसी भी वे में वो आप पेमेंट करना चाहें कि ड्यूज़ कैसे क्लियर करते हैं उसके लिए आप हमारी वीडियो देख सकते हैं। मैंने ही उस वीडियो को बनाया है, उस पर है वॉलंटरी बेस पे पेमेंट आप कैसे कर सकते हैं कोई भी ड्यू अगर आपके ऊपर होता है तो, उसका लिंक आपको इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तब तक के लिए मैं इस वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। इसमें यह था कि प्रॉपर ऑफिसर आपके विद इन थर्टी डेज में सारी चीज़ों को गवर्न करेगा कि क्या ये सेटिस्फैक्ट्री है, क्या इनका GST registration cancel होना चाहिए। उन चीज़ों को वो गवर्न करने के लिए आपको मे भी बीच में क्लैरिफिकेशन notice दे, उसके लिए भी आपको टाइम देगा। तो उस अगर इसमें यहाँ पे आप एक वर्ड चेंज हो जाएगा कि डेट ऑफ एप्लीकेशन और date of notice reply, means आप जिस दिन से रिप्लाई करते हो उसके विद इन थर्टी डेज से फिर वो इफेक्ट हो जाएगा। मींस ये date date by date date by date change होती जाएगी जब आपसे वो क्लैरिफिकेशन मांगते हैं, आपने कोई फिर notice का रिप्लाई सबमिट किया, उसके बाद फिर ये फाइनल सबमिशन के बाद ही आपका cancellation of GST registration effect में आएगा। ऐसा नहीं है कि आज आपने आज अप्लाई किया और आप एक्सपेक्ट करें कि विद इन थर्टी डेज cancellation तो हो ही जाएगा, अब मैं बिजनेस चाहूँ तो बंद कर सकूं। विदाउट ड्यूज आप बिजनेस कभी स्टॉप नहीं कर सकते। हाँ, स्टॉप आपका हो चुका है, वो नेचर अलग है, बट आपको ड्यूज GST के थ्रू करना ही पड़ेगा, वॉलंटरी बेस पे पेमेंट करनी होगी या जैसे भी आपका प्रॉपर ऑफिसर डिमांड करता है उस बेस पे पेमेंट करनी होगी। बात करते हैं कि Pending Tax Liability में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। एक पॉइंट तो मैंने आपको बता दिया कि या तो आपका इनपुट जो है वो चाहे गुड्स के मामले में हो, सेमी finished goods है या finished goods है, उसके मामले में input credit जो आपका है, या फिर आपका इनपुट है वो capital goods के मामले में है। तो दोनों चीज़ों की लाइबिलिटी को आपको चेक करना होगा कि मेरा एट द डेट जिस दिन ये इवेंट अराइज हो रहा है, मीन्स cancellation जिस दिन मैं सोच रहा हूँ उस दिन मेरे पास कितना इनपुट है, मैं कितनी चीज़ें मेरे पास टैक्स में मेरे लेजर में शो हो रही हैं, और उसी बिहाफ पे आपको दूसरी चीज़ चेक करनी होगी कि मेरा आउटपुट लायबिलिटी कितनी बनती है। मीन सपोज करते हैं अगर आपने जनवरी की फाइलिंग नहीं करी है तो पहले आपको जनवरी की फाइलिंग करनी होगी, जनवरी के ड्यूज क्लियर करने होंगे, आपको इनपुट आउटपुट मीन्स एक तरह से बैलेंस करना होगा। सीधे सीधे अगर वर्ड में बोलूं तो आपको जीरो करना होगा पूरा, कोई भी लायबिलिटी आपके ऊपर ना आ रही हो, कोई भी लायबिलिटी गवर्नमेंट के ऊपर ना आ रही हो। आपके पास ऐसा भी अगर होता है कि लायबिलिटी एक्स्ट्रा निकलती है तो उसके लिए भी एक मैं वीडियो बनाऊंगा कि आप उस केस में कैसा क्या कर सकते हैं कि आप ऑलरेडी इनपुट मीन्स आपका एक्सेस में है और आउटपुट टैक्स कम है, तो उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि उस चीज़ को आप कैसे क्लेम कर सकते हैं। ये था cancellation से रिलेटेड कि प्रोसीजर आपको क्या फॉलो करना है। बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है, थर्टी डेज के टाइम मिलता है आपको, फॉर्म GST registration 16 में होता है। और अगर ये सुओ मोटो अप्लाई होता है, मींस प्रॉपर ऑफिसर ने अगर आपको cancellation के लिए प्रोसीजर अप्लाई करते हैं तो उसके लिए वो फॉर्म यूज करेंगे फॉर्म GST registration 17। आज हमने दो फॉर्म डिस्कस किए हैं, GST registration 16 और GST registration 17। मींस अगर आप खुद से अप्लाई करते हैं तो आपको फॉर्म 16 में अप्लाई करना होगा और प्रॉपर ऑफिसर अगर अप्लाई करते हैं तो वो 17 में होगा। कैसे उसे फिल करना है, क्या-क्या चीज़ें हैं, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही होगा। बाकी cancellation को अगर आपको और अच्छे से समझना है तो मेरे पहले दो पार्ट्स आप जरूर देख करके आए, जिसमें आपको मैंने बेसिक बताया कि cancellation कैसे हो सकता है, क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस, क्या-क्या टर्म्स हो सकते हैं जो आपको cancellation में फॉलो करने चाहिए। इसके जस्ट बाद एक वीडियो आएगी कि अगर आप cancellation करा लेते हैं तो उसके बाद का प्रोसीजर क्या होगा, या अगर आपका बीच में कहीं मूड चेंज होता है कि cancellation तो मुझे कराना नहीं था अभी, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे, और बाकी कई सारी वीडियोस आपको सेम यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। हम अमेजॉन फायर टीवी पे, एप्पल टीवी पे, एंड्रॉयड टीवी पे और अब जियो टीवी पे भी अवेलेबल हैं। प्ले स्टोर पे भी हमारा एक ऐप है Tax4wealth के नाम से, हमारे साथ जुड़े रहें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। उसके साथ में जो एक घंटे का आइकन आएगा उसे तो ज़रूर दबाएं, जिससे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहे। थैंक्स।